दोस्तों, कोर्ट से जाकर Stay लेने की चर्चा अक्सर होती रहती है और अगर Property या अन्य विवाद उत्पन्न हो जाए तो कोर्ट से Stay लेना भी पड़ जाता है। तो आखिर यह कोर्ट द्वारा Stay होता क्या है और यह कैसे मिलता है? फिर अगर किसी Property पर Stay लग जाए तो इस Stay को कैसे हटाया जाएगा? आज हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। नमस्कार, मैं एडवोकेट प्रभात रंजन आपका अपने चैनल Easy Legal Tips पर स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कृपया लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक यह इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। तो Stay Order को स्थगन आदेश भी कहा जाता है और यह कोर्ट द्वारा पारित एक ऐसा आदेश है जो किसी भी कार्रवाई को इमीडिएट इफेक्ट से रोक देता है। अब Stay भी दो प्रकार का होता है, अस्थाई और अस्थाई। अस्थाई यानी टेम्पररी Stay. अस्थाई Stay का जिक्र ऑर्डर 39 रूल 1 एंड 2 सिविल प्रोसीजर कोड में किया गया है, जबकि अस्थाई Stay का जिक्र सेक्शन 38 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1963 में किया गया है। 39 रूल 1 में कहा गया है कि अगर किसी मुकदमे में Property से रिलेटेड खतरा हो, यानी कि दूसरी पार्टी किसी Property को खतरे में डाल रहा हो या डिस्पोज ऑफ करने वाला हो या आपको उस Property से गलत तरीके से बेदखल कर रहा हो, तो ऐसी स्थिति में मुकदमा चलने के दौरान कोर्ट दूसरी पार्टी को ऑर्डर पास कर ऐसा करने से रोक सकती है। फिर 39 रूल 2 में कहा गया है कि अगर आपने किसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करा है और दूसरी पार्टी कॉन्ट्रैक्ट से कॉन्ट्रैक्ट से मुकर रही है, ब्रीच कर रही है और उस ब्रीच से आपको नुकसान हो रहा है, तो उस केस में अगर आप मुकदमा फाइल करते हैं तो मुकदमा की पेंडेंसी के दौरान कोर्ट ऑर्डर पास कर उस दूसरी पार्टी को ब्रीच करने से रोक देगी, यानी कि यह Stay अस्थायी होगा जब तक वह मुकदमा चल रहा है। तो आप जब भी किसी मुकदमे में Stay की एप्लीकेशन लगाते हैं अस्थायी Stay के लिए, तो कोर्ट सबसे पहले देखेगी कि प्रथम दृष्टया आपका मुकदमा बनता है या भी नहीं। अगर आपका मुकदमा प्रथम दृष्टया बन रहा है और उस मुकदमे में काफ़ी वजन है और अगले पार्टी के कृत्य से आपको नुकसान पहुंच रहा है, इस तरह का नुकसान जिसकी कोई भरपाई ना हो पाए, तो कोर्ट उस मुकदमा के दौरान दूसरी पार्टी को स्थगन आदेश पारित कर उस कार्य को करने से रोक देगी। और इस तरह से आप 39 रूल 1 एंड 2 में कोर्ट से अस्थायी Stay ले सकते हैं जब तक वह मुकदमा पेंडिंग है, चल रहा है। अब वैसे तो मुकदमे के दौरान Stay पारित करने से पहले कोर्ट दूसरी पार्टी को नोटिस कर उन्हें पहले सुनती है, लेकिन अगर किसी का केस अर्जेंट नेचर का है जिसमें कि इमीडिएट रिलीफ ना दिया जाए तो वह मुकदमा निष्फल हो सकता है, बेकार हो सकता है, तो उस केस में कोर्ट संतुष्ट होने पर एक्स पार्टी Stay यानी कि दूसरी पार्टी को सुने बिना भी Stay दे देती है और इस तरह के Stay को एक्स पार्टी Stay कहा जाता है। ये तो बात हुई अस्थायी Stay की, यानी कि मुकदमा चलने के दौरान Stay की। अब अगर किसी को परमानेंट Stay चाहिए यानी कि हमेशा के लिए Stay, तो उस केस में सेक्शन 38 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट में मुकदमा फाइल करना पड़ेगा। सेक्शन 38 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट कहता है अगर कोई व्यक्ति कानूनन किसी कार्य को ना करने को बाध्य है और फिर भी वह उस कार्य को करता है या फिर करने की धमकी देता है, तो उस केस में कोर्ट उस व्यक्ति को उस कार्य को करने से हमेशा के लिए रोक देगी। अब अगर कोर्ट ने Stay Order पारित कर दिया तो उस Stay Order को आप कैसे हटा सकते हैं? तो Stay Order को हटाने के लिए ऑर्डर 39 रूल 4 में एप्लीकेशन लगाई जाती है, जहां पर फिर दो सिचुएशन होते हैं। पहला यह कि Stay जो है एक्स पार्टी दिया गया है, आपको सुने बगैर दिया गया है, तो उस केस में अगर आप कोर्ट को संतुष्ट कर देते हैं कि Stay जो है गलत फैक्ट्स के आधार पर लिया गया है या फिर कोर्ट को मिसलीड कर लिया गया है, तो अदालत उसके उस केस में उस Stay Order को वेकेट कर देगी। फिर दूसरा सिचुएशन आता है जहां पर कि Stay आपकी प्रेजेंस में आपको सुनने के बाद दिया गया है, तो वहां पर अगर आप कोर्ट को दिखा दें कि आगे चलकर स्थिति बदल गई है, सिचुएशन में चेंजेज आ गए हैं, या फिर उस Stay से आपको अनुचित कठिनाई हो रही है, तो उस स्थिति में भी कोर्ट Stay Order को वेकेट कर देगी। अगर Stay Order होने के बाद भी दूसरी पार्टी उस ऑर्डर को ओबे नहीं कर रही है तो इसके क्या परिणाम होंगे और दूसरी पार्टी को ऐसा करने से कैसे रोका जा सकता है, इसकी चर्चा हम आगे वीडियो में करेंगे। तो इसी तरह की महत्वपूर्ण जानकारी के लिए आप मेरे इस चैनल पे बने रहें। धन्यवाद।